अगर आप Option Trading में लगातार हर रोज के बेस पे लॉस कर रहे हैं और प्रॉफिट करने का उम्मीद सपना देख रहे हैं तो आप बिल्कुल सही वीडियो में हैं। मैं आपको बताऊंगा कि किस तरीके से सही तरीके से Option Trading में पक्के तौर पे प्रॉफिट कमाया जा सकता है। लेकिन एक व्यक्ति जब Option Trading में आता है, मान लीजिए उसके पास पाँच हज़ार रुपये है, लेकिन उसके सपने बहुत बड़े होते हैं। लगभग वो सपने देखता है पचास हज़ार एक महीने में कमाने का। क्या पचास हज़ार रुपए सपने देखना गुनाह है? बिल्कुल भी नहीं। पचास हज़ार क्यों, मैं तो कहता हूँ दस लाख रुपए का सपना देखिए महीने में कमाने का। लेकिन कमाने का कोई तौर तरीका तो होगा। कई सारी नौकरियां हैं जहाँ पे पचास हज़ार रुपए, एक लाख रुपए तनख्वाह होती है, लेकिन उन नौकरियों में भी बिल्कुल तीस दिन जो कंपनी में जिसमें जाता है उसमें काम करने का एक तौर तरीका होता है, डिसिप्लिन होता है, टाइम मैनेजमेंट होता है, समय पे आने का जाने का, हर चीज़ का एक समय निर्धारित होता है। लेकिन आप जब Option Trading शुरू किए, आपने कितने नियम का पालन किए? उसका अगर मैं सही जवाब देखने जाऊं तो उसका आपने नियम पालन नहीं किया हुआ है। दूसरी बात, ये सपना आता कहाँ से है? ये पचास हजार रुपए वाला सपना आता कहाँ से? एक बार नौकरी का सपना समझ में आता है कि आपने बहुत पढ़ाई लिखाई किया है, आपने इंजीनियरिंग की डिग्री ली है, आपने एमबीए किया है, आपने बहुत बड़े-बड़े कोर्सेज किए हैं, तो आप एक सपना देख सकते हैं कि भाई मैं इतना तो मैं डिजर्व करता ही हूँ। मैं अगर किसी भी कंपनी में जाऊंगा तो मुझे कम से कम पचास हज़ार रुपये की तो नौकरी उसे देनी पड़ेगी। ये उम्मीद करना बिल्कुल वाजिब है। लेकिन जब आप Option Trading में आते हैं, आप पहले लाए पाँच हज़ार रुपये और आप उम्मीद कर रहे हैं मैं पचास हज़ार रुपये महीना कमाऊंगा। ये ऐसा क्यों आया? सबसे पहले उसका अगर मेन कारण देखा जाएगा तो उसके पीछे बहुत सारी चीज़ें हैं। उसमें से सबसे पहला अगर कोई चीज़ आप देखते हैं, उनमें से सबसे पहला जो मुझे लगता है वो है lack of proper guidance. Guidance बिल्कुल भी नहीं मिलता है। किसका गाइडेंस नहीं मिलता है? देखिए, Option Trading एक ऐसा जनहित में जारी कोई कोर्स तो नहीं है जहाँ जहाँ पे या कॉलेज में, यूनिवर्सिटी में, स्कूलों में पढ़ाया जाए, जहाँ पे आपको टीचर्स आके हाथ पकड़ के सिखाए, देखो भाई Option Trading ये होता है, Option Trading वैसा होता है। ऐसा तो होता नहीं है। किसी ने आपको बताया होगा या आपने कहीं पे देखा होगा, आपने जाना होगा, सुना होगा और आपने दो चार स्क्रीनशॉट्स देख लिए होंगे और बस आपका दिमाग घूम गया, आपने रात भर सपना देखना शुरू कर दिया, भाई कल से मैं कूद जाऊंगा। फर्ज करिए कि आप एक कंपटीशन में हिस्सा लेने वाले हैं और ऐसा कंपटीशन जहां पे आपको सिर्फ और सिर्फ अगर आप फर्स्ट आते हैं तो ही आपको पैसे का मुंह देखने को मिलेगा।
और ऐसे स्थिति में आप डीमैट अकाउंट बनाने के साथ साथ तुरंत आप कूद जाते हैं ट्रेड करने के लिए, मतलब आप कंपटीशन में उतर जाते हैं। कभी आपने किसी भी कॉम्पिटिटर को या किसी भी एथलीट्स को, जो लोग अभी आपने देखा होगा कि पेरिस में हुआ था हमारे ओलंपिक्स, तो ओलंपिक्स में कितने सारे मेडल भारत के लिए आए हैं, क्या वो लोग जब उनके दिमाग में आया कि किसी को तीरंदाज में पार्टिसिपेट करना है, बस मन में आया, अगले दिन वो ओलंपिक्स में पहुंच गया क्या? भारत ने अलाउ किया था क्या? नहीं। उसके लिए उसको पहले डिस्ट्रिक्ट लेवल पे खेलना पड़ा, फिर फिर स्टेट लेवल पे, फिर नेशनल लेवल पे, और इसके बाद धीरे धीरे करके फिर वो पहुंचा आपके ओलंपिक्स तक। और आप सोच रहे कि आप सिर्फ एक दिन सपना देखे कि मुझे कल करोड़पति बनना है और आप एकदम से कूद गए कंपटीशन में Option Trading के, तो कहाँ से होगा वो? इसलिए ऐसा आपने किया क्योंकि आप इस बारे में बात करना किसी से सही नहीं समझा। क्यों नहीं? ज्यादातर लोग आज भी हमारे भारत में ऐसे हैं जो लोग ऑप्शन ट्रेड करते हैं पर उनके घर वालों को पता ही नहीं है। और ये बड़ी कड़वी सच्चाई है, लोग ऑप्शन ट्रेड करते हैं, दूसरों को बताते नहीं है। ऐसा क्यों है? क्योंकि हमारी इंडियन सोसाइटी में शेयर मार्केट में इन्वेस्ट करना it's almost like a stigma. लोग इसको एक बहुत अच्छे नज़र से नहीं देखते हैं। आप इसमें कितने भी पैसे कमा लें, लोग इस पैसे को कभी भी सराहेंगे नहीं। नहीं, ये नहीं कहेंगे अरे वाह आपने बड़ी मेहनत करके ये पैसे कमाया है। आप किसी को बोल के देखिएगा, भाई मैं पाँच लाख रुपए महीने के कमाता हूँ। अच्छा अच्छा, क्या काम करते हैं भाई आप? मैं शेयर मार्केट में काम करता हूँ, मैं शेयर मार्केट में पैसे लगाता हूँ। लोग इसको सराहेंगे नहीं, अप्रिशिएट नहीं करेंगे। और इसी डर के वजह से आपने कभी किसी से शेयर ही नहीं की अपनी मन की बातें कि भाई मुझे Option Trading में जाना है, मुझे शेयर मार्केट सीखना है, इसमें पैसे हैं। और इसी वजह से आपको गाइड करने वाला कोई नहीं है। हाँ, आपको दिखा यूट्यूब नाम का एक चीज जो पूरा वर्ल्ड का गुरु है हर क्षेत्र में, तो आपने उनसे पूछा भाई बताइए Option Trading में कैसे पैसे बनाए। अब यूट्यूब के पास सब कुछ है पर कोई भी चीज सिंक्रोनाइज्ड वाइज नहीं है। अगर आप ए टू जेड सीखते हैं, जब आपने बचपन में सीखा होगा ए से लेके जेड तक, तो आपने A B C D E F से लेके जेड तक आपने किया है। आपने कभी ऐसा नहीं पढ़ा है कि पहले आपने पी पढ़ा, फिर आपने बी पढ़ा है और फिर आपने टी पढ़ा, उसके बाद ए पढ़ा, ऐसा तो नहीं पढ़ा। आपने ए से लेके जेड तक पढ़ा है क्योंकि वो वो तरीका है ए बी सी डी पढ़ाने का। लेकिन यूट्यूब को जब आप पूछते हैं कि भाई मैं ऑप्शन ट्रेड कैसे करूं, तो आपके सामने जो वीडियो आते हैं वो पहले हो सकता है पी का आएगा, उसके बाद बी का आएगा, उसके बाद टी का, मतलब कोई भी चीज सिस्टमेटिक आएगा ही नहीं। क्योंकि आप यूट्यूब से जो पूछेंगे आप यूट्यूब आपको वही बताएगा। यूट्यूब खुद से कभी कुछ नहीं बता सकता है।
इसलिए हमें प्रॉपर गाइडेंस कभी मिल ही नहीं पाता है। अगला है over impact of experience trader. इसका मतलब है जब भी हम मार्केट में आते हैं, हमें कोई भी डाउट होता है कम से कम Option Trading के रिगार्डिंग, हम चले जाते हैं यूट्यूब में। वहाँ पर हमें बहुत सारे अच्छे लोग भी मिलते हैं जो लोग छोटी-छोटी बातों को बहुत अच्छी तरीके से समझाते हैं, और साथ में वो जो लोग हैं वो अपना पीएनएल स्टेटमेंट भी दिखाते हैं, और वो कोई फेक भी, बहुत सारे लोग फेक दिखाते हैं, कुछ लोग बहुत ईमानदारी से भी बताते हैं, देखिए भाई मैंने इतने लाख कमाए हैं, मैंने इतने लाख गंवाए भी हैं। बहुत सारे लोग ईमानदार भी हैं। लेकिन एक आम आदमी जिसका पैसों पर जो लोभ है वो कंट्रोल में नहीं है, वो जब किसी एक बड़े व्यक्ति या बड़े ऑप्शन ट्रेडर का पैसा देखता है जो महीने का या साल भर का वो कोई करोड़ रुपए कमा रहा है, तो उसे लगता है ये तो हलवा है, मैं तो यूं कमा लूंगा मैं, और उस पे ही सबसे ज्यादा प्रॉब्लम वहां से क्रिएट होना शुरू होता है। सोच के देखिएगा कि एक ऑप्शन ट्रेडर जो व्यक्ति का आपने पीएनएल स्टेटमेंट देखा था, उसने अपने जीवन में कितना ज़्यादा मेहनत किया होगा, कितना वक्त दिया होगा कि अपने एक एक समय, एक हर एक ऑप्शन ट्रेडर जिसके पास भी आप पूछेंगे वो यही कहेगा शुरुआती दौर में मैंने पैसे गंवाए हैं। हो सकता है किसी ने एक साल गंवाया, किसी ने दो साल गंवाया, और गंवाते गंवाना नहीं है, अगर देखा जाएगा तो Option Trading को खुद से सीखने के पैसे देने पड़ते हैं कि आप पैसे देते हैं, आपसे गलती होती है, आप खुद को सुधारने लगते हैं, तो वो एक फीस के तौर पे देखा जा सकता है। लेकिन उसको लोग इस तरीके से नहीं लेते, जब खासकर नए लोग, उनको लगता है कि ये इतना बड़ा समुद्र है जहां पे बाल्टी डालो और पैसे निकालो, बाल्टी डालो और पैसे निकालो, पर ऐसा होता नहीं है राजा। अगला चीज सुनिएगा, अब बात आती है कि आप किस तरीके से प्रॉफिट कमाएंगे। उसके लिए आपको अपने तरफ से मेहनत पहले करनी होगी, और सीधी-सीधी बात करेंगे तो फर्स्ट लर्निंग देन अर्निंग, पहले सीखना फिर कमाई। लोग इसका उल्टा करते हैं, पहले कमाने के लिए कूद पड़ते हैं, दुनिया भर का पैसा बर्बाद करते हैं और उसके बाद फिर सीखने की कोशिश करते हैं। कुछ लोग तो सीखते भी नहीं है। आज से 3 साल पहले भी अगर आप देखेंगे तो Option Trading पे और यूट्यूब में बहुत वीडियोस थे ही नहीं, लेकिन आज के समय में आपको हर एक जगह पे आपको सिर्फ यही सबसे ज़्यादा बताया जाता है कि आप Option Trading से किस तरीके से कम से कम लॉस करें। इसलिए अगर लॉस कम करना और प्रॉफिट अच्छा तगड़ा कमाना है, सबसे पहले मेहनत करना शुरू करिए। और वो मेहनत कौन-कौन सी चीज़ से आएगा, सबसे पहले आएगा कैंडलस्टिक्स पैटर्न। आपको सीखना पड़ेगा, आपको समझना पड़ेगा। अगर आप सोचेंगे कि इसमें क्या रखा है, रखा है उसमें, अगर रखा नहीं होता तो लोग पागल नहीं है जो इतने सालों से इन सब चीज़ों में समय दे रहे हैं।
पढ़ाई लिखाई आपको करनी पड़ेगी, भले ही आपने अगर कॉलेज में पढ़ाई नहीं किया होगा ठीक से, स्कूल में नहीं किया होगा, अभी आप काम के तलाश कर रहे हैं, भाई कोई मुझे काम दे दे, कोई मुझे पैसा दे दे, और अगर Option Trading में कमाना है तो पहले सीखना पड़ेगा, और सीखने के लिए कौन सा पैसा लगता है, तो पहले आप कैंडल स्टिक को सीखिए। अगला है रेजिस्टेंस सपोर्ट। ये सुनने में बड़ा बोरिंग, निहायत ही बोरिंग चीज़ है, कैंडल स्टिक्स पैटर्न सीखिए, रेजिस्टेंस सपोर्ट, लेकिन मार्केट इसी के ऊपर ही काम करता है। सपोर्ट और रेजिस्टेंस धड़कन है Option Trading का या चार्ट का। अगर उसको आप नहीं समझते हैं, माफ कीजिएगा, आप कितने भी सैकड़ों इंडिकेटर आप लगा लीजिए, कभी आप Profitable Trader नहीं बन पाएंगे। अगला होता है स्ट्रेटजीज। ये है सबसे इंपॉर्टेंट चीज कि आप जो तौर तरीका इस्तेमाल करते हैं ऑप्शन ट्रेड करने का, वो आपने क्या-क्या इख्तियार किया हुआ है। अगर आप हर दो दिन में एक स्ट्रेटजी बदल रहे हैं या हर रोज एक स्ट्रेटजी बदल रहे हैं, आप लिख लीजिएगा, आप कभी भी ऑप्शन ट्रेडर बन ही नहीं, Option Trader क्या, आप किसी भी प्रकार का ट्रेडर नहीं बन सकते अगर अपनी स्ट्रेटजी आप बदलते जा रहे हैं। तो किस तरीके से काम करना होगा, बदलिए ना, किसने मना किया है बदलने का, लेकिन समय होना चाहिए। वो कौन सा है, किसी भी स्ट्रेटजी को कम से कम आप दो महीना तो दीजिए, और शुरुआत में तीन स्ट्रेटजी ले लीजिए, एक से मत काम करिए। मेरे हिसाब से आपको दिन में तीन स्ट्रेटजी पे काम करना चाहिए। आप चुनिए आपको कौन सा चाहिए और उस तीन को पकड़े रखिए, एक महीना, डेढ़ महीना, दो महीना उस पर समय दीजिए, तो उस तीनों स्ट्रेटजी पे आपको समझ में आएगा स्ट्रेटजी कैसा काम कर रहा है, अच्छा कर रहा है, बुरा कर रहा है, मार्केट कैसा चल रहा है और आप कितना सीख पा रहे हैं। जब आप सारी चीज़ों को एक जगह आप आ, कलेक्ट करने की कोशिश करेंगे, आपको फिर धीरे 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 समझ में आने लगेगा कि हाँ, मार्केट को अगर हमें समझना है तो हमें फिक्स्ड स्ट्रेटजी पे बने रहना है। आपने देखा होगा महाभारत में अर्जुन ने ऊपर घूमते हुए मछली के आंखों में नीचे तेल पे देख के तीर मारा था और वो आंखों पे जाके लगा था। ऐसा क्यों हो पाया? तो आप खुद को थोड़ी देर के लिए अर्जुन की जगह पे लेके जाइए और सारे स्ट्रेटेजीज, सारे फॉर्मूला, सारे इंडिकेटर्स को भूल जाइए। आप तीन स्ट्रेटेजीज चुन लीजिए, समय लगा लीजिए चुनने के लिए कि आपके लिए कौन सा सही होगा, हफ्ता भर ले लीजिए और उसके बाद फिर शुरू करिए दो महीने के लिए उन तीन स्ट्रेटेजीज पे। और उस तीन तीन स्ट्रेटेजीज को जब जब मौका देगा, क्योंकि कोई भी स्ट्रेटेजी हर वक्त तो आपको ट्रेड लेने के लिए मजबूर नहीं कर सकता, उसका एक निर्धारित समय होता है। उसी प्रकार से जब आपको वो ट्रेड देता है आप तभी लीजिए और उसके बाद देखिए, और इसके अलावा पूरा भूल जाइए कि मार्केट कितना ऊपर जा रहा है, कितना नीचे जा रहा है, वो आपका काम नहीं। आप सिर्फ स्ट्रेटेजी पे नजर रखिए, आपका स्ट्रेटेजी आपको कितना मौका दे रहा है, दस बार में वो आपको कितने प्रॉफिटेबल ट्रेड्स दे रहे हैं। सीखना आपको पड़ेगा और इन सब चीजों को सीखने के लिए पैसों से करना बंद कर दीजिए कि जिस दिन आप बैक टू पेपर ट्रेड पे चले जाएंगे ना, मान के चलिए, सच मानिए, आपका जीवन सुधर जाएगा। लोग खुद को जब पैसों से तोलने लगते, सीखने की प्रयास करते हैं, लेकिन पैसों से जैसे करने लगते हैं फिर सीखने की प्रवृत्ति कम होने लगती है। तो शुरुआत में आपको सीखने के लिए समय देना पड़ेगा और पेपर ट्रेड करना पड़ेगा। पेपर ट्रेड सच में अच्छी चीज़ है अगर आप रोज लॉस कर रहे हैं। पेपर ट्रेड करिए, उसके बाद जाइए ना तीन स्ट्रेटेजीज पे, अगर जो भी तीन में से सबसे अच्छा जो आपको प्रॉफिटेबल लगता है फिर आप एक पे आ जाइए और उस एक को पकड़े रखिए जीवन भर। फिर देखिए पाँच हज़ार से पचास हज़ार कैसे नहीं बनते, बन सकते हैं, समय लगेगा, लेकिन तब तक आपके पास अनुभव, आपके पास कला, आपके पास ज्ञान, आपके पास टाइमिंग, धैर्य, पेशेंस, परसेवरेंस सब कुछ होगा। बस उसके लिए आपको पेपर ट्रेड पे वापस लौटना पड़ेगा कुछ समय के लिए, बस अपने आप को तैयार करने के लिए, ट्रेनिंग के लिए। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगे तो लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। आपसे मैं अगले वीडियो मिलता हूँ, तब तक के लिए जय हिंद।